नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by Sandeep में। दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है, हम लोग शिक्षक भर्ती 2019 की तैयारी कर रहे हैं। उसी के क्रम में मैंने दो चार वीडियो अपलोड कर दिए हैं और आज वही मैंने एक वीडियो अपलोड किया है। आज ये दूसरा वीडियो है जिसमें मैं विज्ञान के 25 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की चर्चा करने वाला हूँ। इसलिए वीडियो को पूरा ध्यान से देखें ताकि आने वाले शिक्षक भर्ती में अगर ये प्रश्न मिल जाएँ तो आप लोग गलत ना करें, बिल्कुल सही करके आएँ। ओके दोस्तों, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ उन लोगों से निवेदन है वो लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटे का निशान जरूर दबा दें ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिल जाए। शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। विश्व में हरित क्रांति का जनक किसे कहा गया है? विश्व में आपको बताना है, तो विश्व में डॉक्टर एन ई बोरलॉग को कहा गया है, ठीक है। और अगला प्रश्न पढ़ते हैं, प्रश्न संख्या दो, परमाणु बम का निर्माण किसने किया? उत्तर ऑटो हॉर्न ने, ठीक है। ये विज्ञान के प्रश्न है, ठीक है दोस्तों। आगे देखते हैं, क्या किसी गतिमान पिंड का विस्थापन शून्य हो सकता है? तो उत्तर है हाँ, गतिमान पिंड का विस्थापन शून्य हो सकता है। मान लीजिए कोई वस्तु यहाँ से शुरू होती है, ठीक, और यहाँ से चलते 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 फिर से मान लीजिए यहीं आ गई, तो इसका जो विस्थापन है वो अपनी जगह से तो हिला नहीं क्योंकि वो उसी जगह आ गया, तो वो आपका हो गया शून्य, ठीक है। आगे देखिए, दूरी, चाल, समय, चरण में, सॉरी ये चरण नहीं है, त्वरण है, ठीक है। इसमें कौन सी राशि सदिश राशि है, ठीक है। सदिश और अदिश आपको पता होगा, सदिश वो राशि होती है जो जिनमें दिशा भी होती है, ठीक है, और जिनमें दिशा ना हो वो अदिश राशि कहलाती हैं, ठीक है। इनमें से सदिश राशि आपको बतानी है, तो दोस्तों सदिश राशि है आपकी त्वरण, ठीक है। आगे देखिए प्रश्न संख्या पाँच, गति के किस नियम को जड़त्व का नियम कहते हैं? तो गति के प्रथम नियम को जड़त्व का नियम कहते हैं। अगला देखिए, बल का एसआई मात्रक और सीजीएस पद्धति में मात्रक बताओ। बल का एसआई मात्रक न्यूटन है और सीजीएस पद्धति में मात्रक डाइन है, ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों। रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? रॉकेट संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। आगे देखिए, डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदल देता है? तो ये विद्युत ऊर्जा में बदल देता है। एक मशीन 200 जूल कार्य 5 सेकंड में करती है, तो मशीन की शक्ति क्या है? दोस्तों इसका फॉर्मूला आप लोग लगा लीजिए, 200 बटे पाँच कितना आ जाएगा, 40 आ जाएगा। तो 40 वॉट इसका आंसर होगा, या जूल पर सेकंड भी अगर बोल दें तो इसका आंसर सही हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, प्रश्न संख्या 10, कार्य कैसी राशि है, अदिश या सदिश? मैंने बताया था जिसमें दिशा हो वो सदिश राशि होती है, जिसमें दिशा ना हो वो अदिश राशि। कार्य किस दिशा में किया जा रहा है कुछ पता नहीं होता, इसलिए ये अदिश राशि। आगे देखिए, सौर ऊर्जा ऊर्जा का कैसा स्रोत है, नवीकरणीय या अनवीकरणीय? सॉरी ये गलत हो गया है, यहाँ पे अनवीकरणीय एक ऑप्शन होगा। दोस्तों इसका सही उत्तर है नवीकरणीय। जो स्रोत जो ऊर्जा रिन्यू की जा सके, जिसका नवीकरण किया जा सके, वो नवीकरणीय, जैसे सौर ऊर्जा, वायु ऊर्जा, जल ऊर्जा, ठीक है, ये नवीकरणीय होते हैं। आगे देखिए प्रश्न संख्या बारह, श्रव्य ध्वनि तरंगों का परिसर कितना होता है? 20 से बीस हजार हर्ट्ज तक ये श्रव्य ध्वनि तरंगों का परिसर होता है। आगे देखिए, यदि कोई वस्तु ध्वनि की चाल से अधिक चाल से गमन करती है तो उसकी चाल क्या कहलाती है? सुपरसोनिक चाल कहलाती है। आगे देखिए, स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनाई पड़ने के लिए ध्वनि का परावर्तन करने वाली सतह को श्रोता से कम से कम कितनी दूर होना चाहिए? ये होता है 11 मीटर। ये दोस्तों ये होता है, आपने शायद इंग्लिश में एक वर्ड सुना हो, इको। ये होता है जो अगर हम कुछ बोलते हैं तो वहाँ से वापस हमारी ध्वनि हमको सुनाई पड़ती, वो होता है इको। और उसकी जो दूरी होनी चाहिए कम से कम 11 मीटर होनी चाहिए। आगे देखिए, किस रंग का प्रकीर्णन न्यूनतम होता है? वो है लाल रंग का। अगर बोल दे सर्वाधिक किसका होता है, अगर सर्वाधिक प्रकीर्णन किसका होगा तो वो होता है बैंगनी, ठीक है। आगे देखिए प्रश्न संख्या 16, ऐसी कौन सी धातु है जिसका प्रयोग बल्ब के फिलामेंट बनाने में किया जाता है? वो है टंगस्टन। एड्स की जांच हेतु कौन सा टेस्ट किया जाता है? वो है एलिसा टेस्ट, ठीक है। आगे देखिए, रुधिर परिसंचरण तंत्र की खोज किसने की? उत्तर है विलियम हार्वे। स्वास्थ्य के संदर्भ में बी एम आर का क्या अर्थ है? उत्तर बेसिक मेटाबॉलिक रेट, ठीक है। आगे देखिए, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? विटामिन ए की कमी से रतौंधी हो जाता है। और इसका जो रासायनिक नाम है वो आपको पता होना चाहिए, रेटेनॉल, ठीक है। आगे बढ़िए, वसा में घुलनशील विटामिन का नाम बताइए, तो ए डी ई के। अगर ये किसी को याद करने में दिक्कत हो, वसा में घुलनशील विटामिन कौन से होते हैं, तो आप याद रखिए कीड़ा। कीड़ा वसा में घुलनशील होता है, कीड़ा, देखिए के ई डी ए, देखिए है कीड़ा, यही है यहाँ पे, ठीक है, इससे आप याद रख सकेंगे। आगे देखिए प्रश्न संख्या 22, कोबाल्ट नामक तत्व किस विटामिन पाया जाता है? विटामिन बी ट्वेल्व में, ठीक है। आगे देखिए अगला क्या है, बी ओ डी का पूरा नाम लिखिए, जैविक ऑक्सीजन मांग। अगर हिंदी में पूछ दे और इंग्लिश में पूछ दे, बायोलॉजी ऑक्सीजन डिमांड, ठीक है। आगे देखिए, बाघ परियोजना की शुरुआत कब की गई? बाघ परियोजना की शुरुआत 1973 में की गई, ठीक है। आगे बढ़िए, जीव मंडल के कितने भाग हैं? तीन भाग हैं, स्थल मंडल, जल मंडल और वायुमंडल, ठीक है दोस्तों। तो ये थे आज के हमारे 25 अति महत्वपूर्ण प्रश्न विज्ञान विषय के। अब हम आगे सारे सब्जेक्ट से संबंधित सभी वीडियोस लाएंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और घंटे का निशान जरूर दबा दीजिए। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें। ओके दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।